Bill of Supply आपको तब बनाना पड़ता है जब आप खुद GST में रजिस्टर्ड हो और कोई एग्जेम्प्ट गुड या सर्विस बेच रहे हो या फिर आपने कॉम्पोजिशन स्कीम को चुना है तो यहाँ आप अपने कस्टमर से टैक्स चार्ज नहीं कर सकते और ना ही टैक्स को बिल में दिखा सकते हैं। किसी भी सामान के Bill of Supply को बनाने के लिए क्विक एक्शन पे जाएं। यहाँ सेल्स पर क्लिक करें और अब क्रिएट Bill of Supply को सिलेक्ट करें। बिल बनाने के लिए सामने दिखाई देने वाली सभी जानकारी को भरना होगा। आइए इन्हें एक एक करके समझें। बिल नंबर में बिल के सीरियल नंबर को लिखें। यहाँ ध्यान दें, यदि आपने बिल के सीरियल नंबर को पहले से सेट नहीं किया है तो सेट सीक्वेंस पे क्लिक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ डॉक्यूमेंट टाइप में Bill of Supply को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ जिस GSTIN के लिए बिल नंबर सेट करना चाहते हैं उसे चुनें और प्रीफिक्स जैसे कि BOS तथा सीरीज स्टार्ट जैसे कि 001 सेट करें और सेव करें। यह सेट किया हुआ बिल सीरियल नंबर हर एक बिल पे पहले से ही लिखा मिलेगा। रेफरेंस नंबर में आप अपने संदर्भ के लिए कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि ऑर्डर नंबर। ड्यू डेट में उस तारीख को लिखें जिस दिन तक आपको कस्टमर से सेल के बदले पैसे लेने हैं। यह तारीख भरना ज़रूरी नहीं है। कस्टमर नेम में कस्टमर के नाम को लिखें। यदि यह नाम पहले से सेव नहीं किया हुआ है तो आप नई कस्टमर को ऐड भी कर सकते हैं। अब सामने दिखाई देने वाले जानकारी को भरें। बिजनेस नेम में कस्टमर के व्यापार के नाम को लिखें। कॉन्टैक्ट पर्सन में कस्टमर से संपर्क किए जाने वाले व्यक्ति के नाम को लिखें। कस्टमर के GSTIN को यहाँ लिखें। बाकी सभी जानकारी को भरने के बाद सेव पर क्लिक करें। बिलिंग एड्रेस में कस्टमर का पता लिखें। यदि आप इसे बदलना चाहते हैं तो एडिट पर क्लिक करें और जानकारी को बदलने के बाद सेव करें। शिपिंग एड्रेस में वह पता लिखें जहां आप सामान की डिलीवरी कर रहे हैं। अगर शिपिंग और बिलिंग एड्रेस एक ही है तो यहाँ क्लिक करें। याद रखें, यह ज़रूरी नहीं कि बिलिंग और शिपिंग एड्रेस हमेशा एक ही हो। बिक्री किए जाने वाले सामान की जानकारी को यहाँ भरें। अगर चाहे तो नई जानकारी को यहाँ से बना सकते हैं। अब सेव पर क्लिक करें।